दसवी और बारवी के स्टुडेंट्स हैं, जिनका एकजाम अभी मार्च अप्रिल में होने वाला है, उनका थियोरी का हॉल्टिकट आज चुका है, हॉल्टिकट को डाउनलोड करने के लिए आपको एक वेब ब्रोजर की जहुरत पड़ेगी, तो आप एक वेब ब्रोजर आपन कर लेंगे, सर्च वार में आपको टाइप कर लेना है, एन आई ओ एस टाइप करकर आप सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा, यहाँ पे आपको पहले नमर पर लिंक मिलेगा, नेस्टनल इंसिट्यूट ओपन स्कूलिंग, ठीक सर्च के नीचे आपको 4-5 लिंक और मिलेगी, जिसमें आपको पहले नमर पर लिंक मिलेगा, स्टूडेंट लोगिन का, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है, और स्टूडेंट लोगिन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा, यहाँ पे आगर आपके पास user ID और password है तो यहां पर डालोगे और capture डालके आप login कर लोगे अगर नहीं है तो उसके इसमें आपको रॉल नमर से या reference नमर से login करने के लिए आप देखोगे login by reference नमर और enrollment नमर इस लिंक पर आप क्लिक करोगे क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा यहां पर आप देखोगे कि अगर आपके पास reference नमर है तो आप यहां पे reference नमर डालदना अगर reference नमर नहीं है तो i card होगा आपके पास i card में से आप यहाँ पे सबसे पहले अपना roll नमर डालोगे data पर select करोगे फिर यह capture आपको इस column में डाल देना है then login करना है login करने के बाद आपके सामने ऐसा interface आएगा आपको यहाँ पे थोड़ा सा scroll down करना है scroll down करने की वाद जब आओगे तो आपको सामने एक box मिलेगा public exam का public exam में आपको एक link मिलेगा hall ticket का hall ticket में bracket में आपको practical भी लिखा हो सकता है और theory भी लिखा हो सकता है तो आप इससे tensor मतले ना आपको सिर्फ hall ticket के link पर click करना है hall ticket के link पर click करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा जैसा कि आप देख पार होंगे यहाँ पे हॉल टिकेट फोर थियोरी एक्जामिनेशन पहले से स्लेक्ट है इस पर जब आप क्लिक करोगे तो यह आप देखोगे कि यह बॉक्स खुल जाएगा और इस बॉक्स में आपको हॉल टिकेट फोर थियोरी एक्जामिनेशन हॉल टिकेट फोर प्रैक्टिकल एक्जामिनेशन practical hall ticket कैसे डाउनलोड करना था इसके उपर वीडियो बनाया था मैंने बहुत पहले आप उसे देख लेना अगर अभी तक डाउनलोड नहीं किये हो तो यहाँ पे आपको hall ticket डाउनलोड करने के लिए थियोरी का पहले नमर पे क्लिक करना है और सम्मिट पर क्लिक कर दोगे तो आपके सामने यह जो है hall ticket आ जाएगा ठीक है और यह जो आपका hall ticket यह थियोरी का है इस hall ticket में आपको सबसे पहले exam center का address देख लेना है जैसे कि आप देख पारोंगे यहाँ पे यह exam center का address है ठीक है और इसमें आपको subject दिये गए है subject के exam कब है वो दिये गए है जैसे कि जोगरफी का हमारा 12 अप्रेल का है history का हमारा 18 अप्रेल का है political science का 20 अप्रेल का है English का हमारा 22 अप्रेल का है और physical education and yoga का 27 अप्रेल का है ठीक है तो आप यह देख लेना यहां पर आप नीचे देखोगे important introduction में इसमें आपको बताया गया कि आपको एक identity कार लेके जाना है अधार कर लेके चले जाना ठीक है mobile बगड़ा लेके मत जाना और जो थोरी का exam होने वाला है इंडिया में वो ठाई बज़े से सारे पांच बज़े के बीच में है ठीक है तो इसमें आपको time जो दिया गया है यह जितने यह ही paper है ठीक है सारे ढाई से 5 सारे 5 के बीच में होगा ठीक है और एक्जाम के आपके एक घंटा पहले आपको अपना वे पहुंसना है ठीक है आप इस बात का ध्यान नखना धाई बज़ए से सारे पांच बज़ए के बीच में आपका एकजाम है और एकजाम सेंटर आपको एक घंटा वीफोर पहुंसना है ठीक है वहाँ पर जाके अपनी आइडेंटिटी कार्ड दिखाना है यह इसका से पहले इसे पीडियफ में सेब कर लेना है और इस तरीके से सेब हो जाएगा सेब करने के बाद आपको क्या करना है कि इसका प्रिंट आउट निकलवा लेना है जब भी एकजाम है आपका आप जा सकते हो देने ठीक है और यह जो मैं आपको डाउनलोड करके दिखाया ठीक है तो आप अपने स्थेडी सेंटर जाकर विजिट करो अगर आ गया है तो आप डाउनलोड करो और अपनी पेपर की तयारी करो सारे कागच पहले से तयार कर लो आशा करता हूँ आपको यह जो वीडियो है इंफोर्मेटिव लगी हो लगी है तो लाइक एंसे जब करे चैनल को जरूँ सब्सक्राइब कर लेना ऐसा ही अपडेट के लिए